हेलो फ्रेंड्स मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ अपने यूटूब शेनल इंडेन ब्लोगर प्रियंका में तो कैसे हो आप सब आई होप आप सब बिल्कुल ठीक होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ तो आज मैं आप सब के साथ अपना मॉर्णिंग टू आफ्टरनून रूटिन शेयर करने जा रही हूँ यहां सुबा हो गई है और मैं आज बनाने वाली हूँ मैगी वैसे तो मैगी हम नॉर्मली जो है वो पानी में उबाल कर ही बनाते हैं बट यहां जो है मैं कुछ अलिग तरीके से मैगी बना रही हूँ तो मैंने पहले मैगी को उबाल दिया है पानी में और फिर उसे च्छान लिया है अब मैंने यहां पर कड़ाई में तेल डालकर उसमें प्याज और मिर्च जो है वो भुन्ने को डाल दी है अब मैं इसमें डालूंगी टामाटर और सिमला मिर उसे मैं अच्छी तरीके से भून लूँगी उसके बाद मैं इसमें जो मैगी मसाला होता है वो मैं इसमें डालूँगी इसमें मैं थोड़ा नमक और हल्दी पॉडर में मिलाऊंगी और नमक मैं इसमें थोड़ा सा यूज कर रही हूँ क्यों कि जो मैगी मसाला होता है उसमें अल्रेडी नमक भूर्णी दाँँ चाहर, अची तरीके से मशाल्य में भून लूँगी पर यह मही थर नास्तिमें नमक मशाये हो जायेगी तो मैंने और Haz in Canal भूंने के बाद भूंगे और अच्छी तरीके से मिला दूंगी और हमारा जो यह मैगी है यह रेडी हो जाएगा तो मैंने आज नास्ते में यही मैगी बनाया है तो अब मैं आपको यह निकाल कर दिखाती हूँ बहुत ही खिली-खिली मैगी बनती है अगर आप ऐसा बनाओगे तो तो मैं जब भी अपना नास्ता बनाती हूँ तो मैगी अगर मुझे बनाना रहता है तो मैं इसी तरीके से बनाती हूँ सबको बहुत पसंद आती है जो पाने में उबालते हैं वो भी हम बनाते हैं लेकिन सुबा नास्ता में थोड़ा अच्छा कुछ बन जाए तो बहुत ही अच्छा लगता है तो यह देखिए मेगी कितनी अच्छी बनी है तो मेरा नास्ता तो बन गया है और नास्ता बनाने के बाद मैं क्या करती हूँ सबसे पहले यह तूर की डाल जो मुझे बनानी है उसे में भीगा कर रख दूंगी चाहे में जो भी डाल बनाऊं उसे में पहले थोड़ी दर भीगा कर रख देती हूँ ताकि वो थोड़ी फू तो जल्दी से बन जाती है तो मैंने अब दाल भिगा दिया है अब मैं यहां पर चाय निकाल रही हूं तो एक ग्लास में अपनी लिए निकाल रही हूं और एक ग्लास मेरी जो सास है उनके लिए निकाल रही हूं तो friends अभी नास्ता तो हो गया है और अभी मैं घर को साफ कर रही हूँ घर साफ होने के बाद मैं बच्चों को निलाऊंगी और मेरा एक time fix होता है कि घर साफ होने के बाद जो है सबसे पहले बच्चों को निलाना फिर जो कपड़े निकलते हैं वो सब भी धूलना रहता है तो सारे कपड़े क्या एक साथ निकल जाते हैं बच्ची भी नहा लेते हैं तो कपड़े में धो देती हूं उसके बाद तुरंत ही फिर जब कपड़े सब धूल जाएंगे सारे काम हो जाते हैं साफ सफाई और कपड़े के उसके बाद जो है मैं खाना बनानी की तयारी करती हूं झाल जाल जाएंगे। झाल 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 तो अभी मेरे सारे काम हो गए हैं, इसी बर्दन दोना बाकी है, और यहाँ देखें, खुशी जो है, वो अपना ड्रॉइंग लेके बैठ गई है, और अंसी का टीवी देख रही है, अभी जो है, वो खुशी की चुट्टी चल रही है, एक्जाम हो गए हैं, लेकिन, आपना मैं क्या करती हूँ कि थोड़ा उसे सुबा आदा घंटा थोड़ा पढ़ने को बिठा देती हूँ, ताकि वो थोड़ा बीजी रहे, तो मैं फटा-फटा अपने काम भी कर लूँ, नहीं तो दोनों जो हैं, वो मस्ती करने लगते हैं, तो मैं अपने काम नहीं कर पाती तो मैं उन्हें इसी तरीके से बीजी रखती हूँ, कभी कुछ पढ़ने बिठा दिया या फिर ड्रॉइंग करने के लिए, और अभी अंसिका भी नेक्स्ट इयर से स्कूल जाने वाली है, तो वो भी थोड़ा साथने पढ़ लेती है, यह जो है अंसिका का युनिफॉर्म ह तो वही मैं ट्राइ करकर देख रही हूँ कि उसे बराबर है कि नहीं या शर्ट तो बराबर है बट जो उसकी स्कट है वो थोड़ी डिली है तो उसे मुझे स्टिचिंग करना पड़ेगा, तो उसे मैं स्टिच कर दूंगी, और यहां देखिए अंसिका कितनी खुस है कि उ आज हो बहुत खुस हो गई है कि मेरा स्कूल रेस है और अभी क्या बोल रही है कि मम्मी मेरे लिए बैग भी लाओगे ना, तो अभी उसका बैग भी आया नहीं है स्कूल में, जब आएगा तो मैं वो भी लेकर आऊंगी तो फ्रेंट्स अभी दोपर के दो बच गए हैं और बच्चों को मैंने खाना दे दिया है और अब हम खाना खाएंगे खाना होने के बाद मैं बच्चों को सुला दूंगी ताकि दोपर में वो दो घंटा सो जाएँ तो friends मेरा आज का ये वीडियो बस इतना ही I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो please मेरे वीडियो को लाइक करिए मेरे जैनल को सब्सक्राइब करिए तो मिलते हैं अपने next vlog में तब तक के लिए अपना बहुत चरह ख्याल रखिए अपने परिवार का ख्याल रखिए टेक कियर बाई बाई